नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं आपके साथ आशुतोष सिंह। कार, बाइक या फिर कोई भी वाहन चलाते वक्त अब आपको लापरवाही बेहद भारी पड़ सकती है। देश भर में नया मोटर व्हीकल एक्ट कल यानी 1 सितंबर को लागू हो गया है। इसके तहत कई गलतियों के लिए अपराध के लिए 5 गुना तक आपको या फिर 10 गुना और कई मामलों में 30 गुना तक मुआवजा देना होगा। जैसे बिना लाइसेंस के ड्राइविंग पर 5000 रुपए का फाइन देना होगा, जो अब तक महज 500 रुपए था। इसके अलावा नशे में गाड़ी चलाने पर पुलिस आपसे 10,000 रुपए तक का चालान बतौर वसूल सकती है। इस पर फाइन अब तक महज 2000 रुपए ही था। यही नहीं, नियम तोड़ने पर अब आपका लाइसेंस जब्त होने से लेकर जेल जाने तक की नौबत आ सकती है। आइए आपको बताते हैं कि संशोधन मोटर व्हीकल एक्ट में क्या क्या प्रावधान किए गए हैं जिसका आपको ध्यान रखने की जरूरत है। हेलमेट न पहनने पर पहले 100 रुपए का जुर्माना लगता था और अब आपको 1000 रुपए तक का जुर्माना, उसके साथ साथ 3 महीने तक की लाइसेंस सस्पेंड की जा सकती है। बिना लाइसेंस ड्राइविंग पहले महज 500 रुपए आपको देने पड़ते थे, जो अब 5000 रुपए आपको देने पड़ेंगे। टू व्हीलर पर ओवरलोडिंग के लिए पहले आपको महज 100 रुपए का जुर्माना देना होता था और अब आपको 2000 रुपए और साथ ही साथ 3 महीने तक का लाइसेंस सस्पेंड किया जा सकता है। सीट बेल्ट न लगाने पर पहले 100 रुपए का फाइन आपको देना पड़ता था और अब आपको 1000 रुपए तक का फाइन देना पड़ सकता है। ड्राइविंग के दौरान फोन पर बात करते समय पहले 1000 रुपए तक का जुर्माने का प्रावधान था और अब इसको बढ़ाकर 5000 रुपए का कर दिया गया है। ओवर स्पीडिंग के लिए पहले मात्र आपको 400 रुपए का ही जुर्माना देना पड़ता था और अब इसे बढ़ाकर 1 से 2000 रुपए और मीडियम पैसेंजर या कमर्शियल व्हीकल पर 2 से 4000 रुपए जुर्माना दिया जा सकता है। नियम लागू होने के बाद कहीं ना कहीं लोगों को काफ़ी तकलीफें भी उठानी पड़ रही है। भारतीय लोगों के आय के अनुसार ये राशि काफ़ी ज़्यादा है, तो देखना होगा कि जुर्माने की वजह से ट्रैफिक नियमों के बदलाव में सड़क दुर्घटनाओं में कमी आती है या फिर पुलिस वालों को हजारों की जगह 100-200 रुपए देकर लोग बच जाते हैं। देश और दुनिया की ऐसी ही तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए city post. Like, share, subscribe जरूर करें। नमस्कार।
क्या आप जानते हैं कि घर बैठे आप अपनी स्वास्थ्य समस्याओं का सॉल्यूशन पा सकते हैं साउथ केयर मोबाइल ऐप के द्वारा? अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। हमारे फोन नंबर्स हैं 9472981111, 9472982222। South Care app, solution at your finger tips.